मांच पर आचुके हैं और जारकंड प्रदेश के मुख मंत्री रगुहर दास जी मांच पर आचुके हैं मैं मान्य मुख मंत्री से आगरा है कि आधर निया प्रदान मंत्री जी को यहां का जो अस्थान ड्रेस पंची दे करके समानित करें मान्य मुख मंत्री इसके बाद मैं आगरा करूंगा सभी परत्यासी और जीला अध्यक्ष मानिय परदान मंत्री जी को सामोहिक माला पाना करके स्वागत करें इसके बाद जारखन परदेश के परदेश सदेग लच्चमन गिलिवा जी अध्यूमका के परितासी डॉक्टर लुईश मरानी से आगरा है कि मानिय परदान मंत्री जी को इस्विर्थी चीन दे करके स्वागत करें बहुत बहुत धन्यवाद कार्ज करम को आगे बढ़ाते हुए मैं आगरा करूंगा आदिवासी मामलो के मंत्री केंदर मंत्री आदर निया अरजुन मुंडा जी को कि आप आएं और सभा को संभोधित करें देश के यसस्वरी अबंग लोक प्रिय प्रधान मंत्री और दिड़ी इक्षा सक्ती के धनी आदर निया नरेंदर भाई मोदी जी आज हम सब के बीच में पहुँचे है सहीद सीदू कानू के धर्ती पर बाबा तिलका माजी के धर्ती पर दामीने कोह के सरजमी दुमका में मैं सबसे पहले दुमका के संथाल प्रगना के तमाम नागरिकों के उर से हारदी कभिनंदन करता हूँ कि आज हम सब के बीच में हम सब को मार्ग दर्शन करने के लिए अपने बीच पधारे इस उसर पर उपस्तित आदर्णिय नेशनल वाइस प्रेशिडेंट और हमारे प्रभारी ओंप्रकास माथूर जी राज्य के मुख्य मंत्री आदर्णिय रगुवर दास जी राश्टिय सह संगठन मंत्री आदर्णिय सोदान सिंग जी हमारे प्रदेश अध्यक्ष लक्ष्मन गिल्वा जी गृह राज्य मंत्री निंत्यानन राय जी हमारे सह प्रभारी और मोरचा के अध्यक्ष रामविचार निताम जी राश्टिय महा मंत्री एवंग सांग्सत अनिल जैन जी आदर्णिय सुनिल सोरें जी आदर्णिय निशिकान दुवे जी आदर्णिय धान सिंग राबत जी संजय सेट जी अभयकान प्रसाद जी, बिने लाल जी डॉक्टर लुईस मरांडी जी परितो सोरें जी, मिस्त्री सोरें जी सुरेश मुर्मो जी, देवेंद्र कुवर जी रंधीर सिंग जी, सेत्यानजा बाटूल जी बिरेंद्र मंडल जी, गजाधर सिंग जी निवास मंडल जी, सुक्मनी हैम्रम जी और यहां भारी संख्या में आए हुए माताए बहने, भाईयों बुजुर्गों दुमका संथाल प्रगना के सभी देवियो भग सज्जनों और प्रेश के मित्रों मित्रों में यहां बहुत जादे कहने के लिए भासन देने के लिए नहीं बलकि आप सब को इस्मरण दिलाने के लिए कि आज आप सब को इस बात का ध्यान रखते हुए आगामी दिनों में पुनाहिया सुनिश्चित करना है कि राज्य में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार पूर्ण बहुमत की सरकार बने आज आपको यहां दिलाना कि 2014 में जिस तरीके से आपके परियत्रों से आपके परिश्रम से देश में पूर्ण बहुमत की सरकार आधर्णिये नरेंद्र भाई मोधी के नित्रुत में बनी और उसको दुबारा मोहर लगाते हुए आपने दुमका से भी अपने दिल्य इक्षा सक्ति को दर्साते हुए प्रचंड बहुमत देते हुए पुना केंद्र में सरकार बनाई तो आज वही प्रचंड बहुमत के साथ राज में भी छे महने के अंतराल में हो रहे है चुनाव में पुन बहुमत के सरकार हम सब को मिल करके बनाना है यह हम सब का संकल्ब है तहेंग बाबा गोगो को बोया अर्मिसरा को जहस्ति का था मैं लगी तो बले इंतिंग वा का ना अलें दो नुआ के लिए नहो रहा चे अबो नुआ दी सम्रे जारखोंड पनोत रहे अबो जहां वो सनांगता है जो नुआ राज बिनाओ दोरकार मिना नुआ राज भो बिनाओ का दा भारो तियो जनता पाठी पाठा को नुआ राज तिया रहना नुआ राज यो तियार बाज वो का कमी अबो अमिनाओ चे चे ले काते नोडे रेन आदिम को नोडे ताहें तेन बोयर मिसरा को लहांती से लहासन को चलामा अर नुआ दिसम्रे जहां अबो आईदरी मिनाओ उना हिसवत अबो रेन बोयर मिसरा को हो जागा को जामा उना जागा बिनाओ लगी तेके अबो सिधा जूग थे अडी अडी दाओ अबो नुआ पनोप मिनाओ लगी दो सलां का है ना त जोड़ी पनोप यRO आ रख ना तो फे नुआ पनोप में पनोप fuyt रेना बाकी कमने को थो कोई कमी है नुआ पनोत्र ना कमी रे बाकी जहां तिने के पार्टी नोड़े मिना कुआ चाहिए वो कांग्रेस मिनाया चाहिए जे एम मिनाया चाहिए जे एबी एम मिनाया चाहिए आरो जहां तिने के पार्टी को मिना कुआ आको दो सिरिफ को राजनिती किया अब अब भोड को अठाओ का थे दीसं हम रे को राजनिति किया अब अब अँका अईदरीट है सब अब वोकआ अधिकार नूना हि सब दो कमी दो भको कमी ले पिंस अनमें टेहें ना差 रही गा वो मेनअभोन टेहें अबो रेंगेज रबांगन के मनाव़ू ना जो दिलास चलावो चलावो इनल सानागा तो आफो तेहें न हुदिश दॉर कार में प्रधान मंत्री तेहें अबो तला रेकिन हैं सड़े राकना जदीजोंब मुझबूता अबो अतुब मुझबूता अबो अतुच थेकते चे लगाते बेशते अबो समोश्या रेना समाधान हुई हुआ अतुच थेकते अबो अबो तक पुरा देश भर में देश के प्रधान मंत्री ने कारे जोजना बना कर वो चाहते हैं कि वो आपके घरों तक पहुँचे आपके गाउं तक पहुँचे आपके छेतर तक पहुँचे और आपके बच्चे आपके परिवार में वो समरित दिखाई दे ताकि भारत मजबूत हो भारत समरित हो और इसके लिए चाहिए इसके लिए चाहिए कि एक राजे सरकार जिस तरीके से 2014 से 2019 के बीच में काम हुए अब 2019 से 2024 तक हम उन अधूरे कारियों को जो कारे प्रारंब हुआ है गती पकड़ी है उस गती को थिवर गती देने के लिए आज पुनह राजे में हमें अपनी सरकार बनानी है और अपनी सरकार ही है इस राजे का भला कर सकता है आपकी सरकार इस राजे की भला कर सकता है भविश्य को अपने हातों से बनाने के लिए हमें आज फैसला सही फैसला करने क्या हो सकता है और वो घड़ी हम सब के बीच में मौजूद है कि हम आगामी बीज तरीक को मतदान करने वाले हैं आगामी बीज तरीक को जो मतदान होगा वो इस राजे का भवी से ही नहीं बलकि आपका भवी से को तै करें इस देश का भवीशी को मजबूत करेगा इस देश में जो हर आदमी का सपना है वो सपना जारखन के आम परिवारों के बीच में खुसियों के माध्यम से दिखाई दे और इसलिए तमाम जोजनाए जो शुरू हुई है जोजनाओं के बारे में हम चर्चा करेंगे तो ऐसे बहुत सारे महत्वपूर्ण जोजनाए चाहें आवास के लिए देश के पहला प्रधान मंत्री ने संकल्ब लिया है कि 2022 तक प्रतेक वेक्ति का पक्का मकान प्रतेक प्रिवार का पक्का मकान होना चाहिए यह संकल्ब लेने वाले प्रतान मंत्री इस देश में पहले नहीं हुए तो वुन चीजों को जदी हम अपना गाउं में अपने परिवार में पहुचाना चाहते हैं तो हमें फैसला अच्छे डंग से करना पड़ेगा ने तो ब्रेक जर्नी में फिर अधा अधूरा रहेगा जार्खन प्रगती चाहता है देश प्रगती चाहता है देश संकट से मुक्त होना चाहता है और संकट से मुक्त तभी होगा जब हम परिवार हम गाउं को ससक्त बनाने के लिए अपनी भूमिका को सही डंग से सुनेशित करें स्वास्त के द्रिशी में आज हम आत्म निर्भर सिल्टा के तरफ बड़े प्रतेक परिवार को सुरक्षा की गरांटी है प्रतेक परिवार को स्वास्त की गरांटी है देश के किसी भी हिस्से में जाकर के वो अच्छा इलाज करा सकता है गंभीर बिमारी से फिडित वेक्ती अपना पांच लाग तक का मुक्त इलाज करा सकता है जिसका बहन राजय सरकार और केंदर सरकार मिल करके एक आयुजमान भारत के माध्यम से स्वास्त भारत बनाने की जो जोजना है वो जारखंड में आपके फैसले के माद्यम से और जादे बेहतर ढंग से नागरीकों को मिल सकेगा इसी तरीके से महत्वपूर्ण जोजना एक परिवार प्रदूशन रहित जीवन ब्यातीत करे उन जोजनाओं को प्रारंब किया गया है धुआ रहित गैस कनेक्शन के माद्यम से चूला आपका अच्छे डंग से पकवान आपसे अच्छा डंग से बने इस बात को सुनिशित करने का काम केंद्र और राजे सरकार के माद्यम से गती देते हुए तीब्र गती के साथ जिनके घर में नई पहुचा वहां तक पहुचाने का लग्चे ऐसे महतुपूर्ण बहुत सारे जोजनाओं अडिगान जोजनाओं अब वा नुआ दिसोम्रे पहली बार नुआ बिवस्ता हुए कना जे जहां तीने जहरकन सहिद दिसोम्रे जहां तीना अधिवासी जिलह में न अब आ पहली तस्ता प्रकांड अस्ता तक एकालपवी तचुर्वी तेयारों मा नोडे हो नुआ पनोतर हो 46 सेंक्षन एम हुए करना प्रोटेक ब्लोकरी स्कूल बिनाव लगी अरो अरो जहां थी ना बाकी में आप टोटल साथ स्कूल नोड़े तेयार रहे ना प्रोग्राम अबुआ मेना उना को तभी पुरुआ हुआ जो कोना अबुआ सरकार बेना और उनकान सरकार मेना खंचाओ करते हैं कि चेतान चेतान ते के अना गे हुए करना चीदे जूग खोन अना ते जस्ती बलीज मेना समय को मेना मेंका नोयागे हुदिस्ता है दुरकारा बीस तारीक रहो का वोट मेना अना रे जो तो को जमन आपन उपल बहाद छापा रहे बोट एम काते जहां थी ना अब सनाम को अड़ी-अड़ी सराव और जोतों को अड़ी-अड़ी जोहार मेन पर जोतों में दो काते भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद अर्जुन मुंडा जी अब मैं जारखन परदेश के लोगपिरिया मुख मंत्री आधर निया रगुवर जी जिस अगर दाज जी से आगरा है यह आप आएं सभा को समोदिते हैं रगुवर दाज जिन्दावाद संथाल प्रगना कि इस पवीत्र दर्थी में चुनावी सभा को समोदित करने आए इस देश के करोणों जन्ता के आस्था के पत्तीक गरीबों के मसीहा भारत सरकार के लोक प्रिये प्रधार मंत्री आधरनिये मोदी जी भारत सरकार जन्जाती मंत्रालाए के केंद्रिये मंत्री यह पूरु मुख मंत्री सम्मानिय अर्जुन मुंडा जी भारतिय जन्ता पाटी के राष्टि उपाद्यक्ष और चुनाव परभारी आदरनिय शांसा दोम परकास मातुर जी बाराश सरगार के गिरी राजमंत्री सम्मानिय नित्यान अंद्राय जी जारकन परदेश के अध्याक्ष लच्मन गिर्वा जी, राष्टिय संगठन महा मंत्री श्री सोधान भाई जी, राजसभा के सांसर दक्टर अनील जैन जी, राजसभा यम अखिल भारतिय जन्जाती मोर्चा के राष्टी अध्याक्ष राम विचार नेताम जी, उत्राखंड सरकार के मंच पर उपस्तित मान्य मंठ्री स्री धंसिंग रावाज जी, सांसद गन सिरी सुनिल सोरें जी, शरी निशिकांद रुबे जी, शरी संझे सेट जी, पुरपरदेश अज्यत अभरक कानपरसाद जी, मंच पर उपस्तित हमारे सभी भारतिय जनता पार्टी के सज्जन्वरिन मीडिया के साथियों मैं सवर पर्थम सीधु कानू फूलो जानो तिलका माजी के इस धर्ती में अपने आधनिये लोकप्रिये परदान मंतरी जी का हार देख स्वागत करता हूं हार देख अभिन अंदर करता हूं बर्सों से देश के अजादी के बाद से जो समस्या कॉंग्रेस पार्टी ने लटका के रखी थी उस समस्या को सुलजाने वाले चाहों 370 धारा हो 35 का धारा हो या परभू राम लला जहां जन्म लिये वहां भब्य रब मंदिर का निर्मान करना हो या फिर नागरिक्स संसोधन बिलो ये सारी समस्या को सुलजाने वाले हमारे देश के परदान मंतरी जी को मैं जार्खन की जनता की तरप से और विशेश कर इस चुनावी सभा में उपस्ति सभी जनता से मैं अन्रोध करूंगा कि खड़े होकर ताली बजा कर आप उनका अभियावादन करने का काम करें दो हजार चौदा जब देश की राज की करोणों जनता ने एक चाय बेशने वाले के बेटे को देश का परदान मंतरी बनाए और तब से ना देश में जो देश में जो विकास चाय वो गाँ हो गरीब हो महिलाए हो नौजवान हो किसान हो जो इन पाँच बरसों में जो विकास हुए है उससे सारा दुनिया आज स्विकार कर रही है इतना ही नहीं इन पाँच बरस में जिस तरह अधन्य मोदी जी ने दुनिया में भारत का मान सम्मान गौरों बराने का काम की उसके लिए भी जारकन की जनता की ओर से बहुत बहुत सादुवाद दन्यवाद इन पाँच बरस में 2014 में मानिये परदान मंद्री जी ने राज की जनता से अपील की थी कि आप पून बहुमत दो हम संपून भिकास देंगे राज की जनता ने मानिये मोदी जी पर आस्ता रखते वे भारतिये जनता पार्टी के नेतिवत में एक बहुमत सरकार बनाने का काम की और इन पाँच बरस में जहां हमारी सरकार ने जो जारकन 14 बरस ये मिलावटी सरकार के कारण बेलगाम भरस्णाचार थे उग्रवाद आतं का सासन था हमारी सरकार पाँच बरस के अंदर एक बेदाग सरकार जारकन में हमने देने का काम थी उग्रवाद और आतं का सासन को कम करने का काम हमारी सरकार ने थी इतने ही नहीं है संथाल परगणा का छेत अजादी के इतने वर्स बीच जाने के बाद भी विकास से कोसो दूर थी मान्य परधान मंत्री जी के नेतित में आज आप सब इस बात से सामत होंगे कि इन पांच बर्स में संथाल परगना के विकास चाहों सडकों का जाल बिचाना हो चाहे घर-घर बिजली पहुचाना हो यह पांच बर्स के अंदर डबल इंजन की सरकार्न में पहाड में भी हमारा आदिम जन जाती पारिया वहाँ घर में भी बिजली पहुचाने का काम हमारी सरकार ने की आज गाँ गाँ में चाहदिवासी छेतर हो चाहए दुसरे छेतर हो गाँ गाँ में आज स्ट्रीट लाइट लगाई जा रही है गाँ में फेबर बलोग सड़क बिछाय जा रहा है मानिये पदान मंद्री जी का सपना है 2024 तक हर घर तक जल से नल हमारी सरकार ने उसकी सुरुवात कर दी सोलर जलापूर्ती योजना पाइप्यान जोलापूर्ती योजना के तहत आने वाले 2024 के पहले जार्खन के हर गाउं में घर से नल जल देने का काम हमारी सरगार करेगी इसी तरह ये जार्खन मुक्ति मोर्चा अधिवासी और ये कॉंग्रेस बरसों से अधिवासी के नाम पर राजनिती कर अपनी मत पेटी भरते रही लेकिन हमारा संथाल अधिवासी समाज को भगवान के भरों से चोड़ने का काम किया पहली बार संथाल समाज संथाली समाज की सूद मोदी जी के नेतिवत में डबल इंजन की सरकार ने ली संथाली भासा को हमारी सरकार समरिश साली हो हमने वन से पांच किलाज तक संथाली भासा में पढ़ाई शुरू की मानि पधार मंद्री जी के निर्देश में आज संथाल भासा में सभी रेलवे स्टेशन में एनौस्मेंट हो रहे हैं सभी सरकारी कर्याले ब्लॉक ऑफिस डी सी ऑफिस संथाली भासा में लिके जा रहे हैं इतना नहीं दो दो संथाल मुद्री रहने के बाद भी जो लुबुबुरु घंटा बारी अंतर राश्टिय संसत संथाल समाज की लगती है उसको भी आज तक राश्किय संभान नहीं दी थी ये डवल इंजन की सरकार ने उसके संबान दे कर उच्छेतर को सौंधी करन करने का काम अजादी के बाद पहली बाद ये जो गरीब अदिवासी पुर्खों ने जो अंग्रेजों से सामने खून बहाया था सहीद हुए थे चाहा भगवान विर्षा मुंडा हो सीदो कानो हो दो अनपर मेरी बहान फूलो जानो हो जिनोंने सहीद बिरागना की दरजा पराथ की अजाद भारत में लाल किले से कभी अदिवासी गरीब पुर्खों को सम्मान मिलने का काम नहीं किया पहली बार लाल किले से मानिये परधान मंत्री जी ने भगवान विर्षा मुंडा सीदो कानो को सम्मान देने का काम किया और दुनिया को बताने का काम किया कि आजादी में सबसे पहले अगर अंग्रेजों से लोहा लेने का काम किया तो ये गरीब अदिवासी समाज ने और इतना ही नहीं 25 को रुपिया मानिय प्रधान मंत्री जी ने भी दी ताकि उस सही दसमारक बने जारखन में जहां भगवान विर्जा मुंडा जेल में थे उस जगा को अंडोबार निकोबार विर्जवार कर जी के तहां उस चेत्र को डेवलप कर रहे हैं जहां भगवान व वीड़ी उससे पेड़ना ले सके इस तरह यह जारखन संथाल समाज में या संथाल प्रगणा के विकास में यह डबल इंजन की सरकार काफी कुछ काम किये हैं काफी कुछ संथाल प्रगणा में करने की जरूत है यह जो हमारी महिला सक्ति है नारी सक्ति है मानिये प्रधान म करण के लिए हमारी सरकार ने जहां दो हजार चओधा में 43 हजार सवं साहता समू थी सकھی मंडल बनाकर 2017 हजार सकھی मंडल हमारी सरकार ने बिरुधा 26 लाख मैलाओं को बैंक और सरकार से लीकेज करकर हमारी बैने आर्थी करूप से ससक्ति करण बने इस दिसा में सरकार काम कर रही है, ये रेडी टू एट आंगनबारी जो पॉस्टिकर जाती थे, हर सौल पान सो कोर रुपय का टिंडर होता था, राज से दूसरे बार पान सो करूर चले जाते थे, हमारी सरकार ने तिंडर समात कर, एक नौमबर से हर प्रखंड पर सकhी मंडल की रेडी जहां 50 लाग की संपत्ति में हमारी बहनों माताओं के नाम पर रजिष्टी होगी तो एक रुपिय में अभी तक एक लाग तिरासी याज़ार बहनों के नाम पर रजिष्टी हो चुके इस तरह ये महिला सक्ति आर्थिक रुप से सक्तिगरन हो आदी अबादी को समाज उसका हक दे इस जिसा में अभी हमारी सरकार काम कर रही है इसलिए बहुत सारी काम आप सम जानते हैं मैं आपसे इतने ही अपील करने आया हूँ संथाल प्रगना का सुल्ला का सुल्ला बिदान सबाद छेत जिस तरह आपने दुमका में सुनिल सोरे नजामा का लाल को आपने सांसत बनाने का काम किये उसी तरह सुल्ला विदान साबाद छेत में रहने वाले उमिदवार कोई आप यहां परतिदित बनाएं और यह जो कमल आप देख रहें यह कमल ही समरीदी का परतीक है यह कमल आने से ही यह समरीद राज की गोद में जो गरिबी पल रही है उस गरिबी को हम निस्तबूत कर सकते हैं इसलिए 20 दिसंबर हर घर से कमल की करांती हो यही अपील करते हुए अपनी बात को समाप करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद सादुआ बहुत बहुत धन्यवाद मुक्मंत्री मौदय अब मैं मोदी जी के भासन से पहले मैं आप सबों से आगरे करें जोरदार से नारा लगना चाहिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की नरंद्र मोदी जिन्दावाद आपे सानाम गो बाबा बोईदा मिसराको जोहार चितले का मैनाग पेया बिजगी मेनाग पेया पासेच शहीदों की धर्ति को राष्ट्र भक्तों को जन्म देने वाली वीर माताओं की धर्ति को मैं नमन करता हूँ दानी नाथ बासुकी नाथ और फोसदारी बाबा की भुमी को मैं स्रध्धा पुर्वक नमन करता हूँ भाई और भेनों बीते कुछ दिदीनों से मुझे जारखन के अलग-अलग शेत्रों में जन्सभा करने का आउसर मिला है मैं जहां भी जा रहा हूँ वहां की जन्सभा पहले की रेली का रेकॉड तोड़ देती है और यहां भी जहां तक नजर जाती है लोग ही लोग आशिरवात देने के लिए आए हैं और अगर आपने मोबाइल फोन पर अपनी फ्लेश लाइट न की होती तो शाइद मुझे समझी नहीं आता अगर आखिर कहां तक लोग है न मेरी आखे वहां पहुच पा रही है और नहीं ये कैमेरा की आख भी पहुच पाएगी दूर दूर तक लोग और आज तो मौसम जी जड़ा ज़्यादा ठंडा है सूरज भी नहीं निकला है दोपर को ही शाम जैसा माहोल हो गया है उसके बावजुद भी इतनी उर्जा के साथ उमन के साथ उत्सा के साथ हमें आशिरवाद देने के लिए आपका आना ये हम सब का सवभाग्य है विशेश तोर पर बेहनों और बेटियों का बारी उत्साम है यहां आकर के आशिरवाद देना ये हमारी और एक नई शक्ति बन गया है ये जन समर्थन दिखा रहा है कि जारखंड में भाजपा को कमल के फूल को आप सभी का विशेश कर मेरे आदिवासी भाईयों भेनों का भरपूर समर्थन मिल रहा है भाईयों भेनों ये आशिरवाद ये उत्सा ये समर्थन आखिर किसक का कारण क्या है इसका कारण है आपकी देश के गरीब की हमारे जंगलों में रहने वाले बन्यक्षेत्रों में रहने वाले साथ्यों के लिए हम जिस सेवा भाव से काम कर रहे हैं उसी के कारण ये प्रेम भाव अभिव्यक्त हो रहा है हम आपके सेवग बन करके काम करते हैं मैं आपका सेवग बन करके आपका काम करता हूँ आपके बीच आता हूँ और अपने काम का हिसाब भी जंता जनार्दन के चरणों में रखता हूँ आदिवासी इलाकों में मैंने जीवन का एक लंबा अर्षा उनके बीच में गुजा रहा है एक कायरकर्ता के रूप में आदिवासीों के बीच रहे करके उनकी सेवा करने का मुझे लंबे समय तक अनुभव रहा है और मेरे जीवन को बनाने में वो अनुभव भी बहुत काम आता है और इसलिए मैवर मेरे साथ ही आपकी तकलीफों को बली भाती समझते हैं और उसे दूर करने के लिए दिन रात कोशिश करते हैं आपकी सेवा के लिए देश की सेवा के लिए हमें ये समर्पण ही हमें बाकी जो लोग होते हैं उनसे बहुत अलग पहचान बनाते हैं जब कि जिन लोगों पर आपने कभी बरोसा किया था जिने जारखन के कर लिया बड़े मले महल बना दिये खुद के लिए खुद के परिवार के लिए लेकिन वे सत्ता के सहासन पर बैठते ही आपको भूल गए थे और तब जांकर के आपको उन्हें सजा देनी पड़ी और अभी भी वो सुद्रे नहीं है वो आदत उनकी जाने वाली नहीं है ऐसे लोगों को आपकी चिंता नहीं है आपके बच्चों की आपके परिवार की आपके भविश्की आपकी मुसिबतों की आपकी आवशक्ताओं की इन लोगों को जरासी भी चिंता नहीं है वो लोग तो सिर्फ और सिरफ अपने परिवार की जिन्ता करते हैं अपनी तीजोरी भरते रहे और इसी में लगे रहे साथियों जी एम एम और कॉंग्रेस के पास जार्खन के विकास का कोई न रोड में भैं न इरादा है न कभी भुद्काल में कुछ किया है अगर वो जानते हैं तो उनको एक ही बात का पता है एक ही बात का बात जहां भी मोका मिले भाजपा का विरूद करो मोदी को गाली दो जहां भी जावबत दिन रात सुबे शाम मोदी को गाली दो यही कर रहे हैं और भाजपा का विरूद करते करते इन लोगों को को देश का विरूद करने की आदत हो गई है उनको समझ ही नहीं आ रहा है कि वो भाजपा का विरूद कर रहे हैं साथियों आपने समाचारों में देखा होगा कि हमारे देश की संसत ने अभी नागरिक्ता कानून से जुड़ा एक महत्वपुन बडलाव किया और इस बडलाव के कारण पाकिस्तान, बंगला देश और अफगानिस्तान से जो वहां लगुमती में थे वो अलग धर्म का पालन करते थे अलग पंथ के वे अनुगाई थे इसलिए वहां उन पर जुल्म हुए उनका जीना मुश्किल हो गया उनकी बेहन बेटियों की इज़्जत मुश्किल हो गई ये तीन देशों से हिंदू, हिसाई, सीख, पार्सी, जैन, बहुत उनको वहां से अपना गाउ, गर, परिवार, दोद, यार सब कुछ छोड़ करके भारत में भाग करके यहां शर्णार्थी की जिन्दगी जीने के लिए मजबूर होना पड़ा उनके जीवन को सुधारने के लिए इन गरीबों को प्रती सेवा भाव से उनको सम्मान मिलेश लिए भारत की दोनों सदोनों ने भारी बहुत से इन गरीबों के लिए निर्णे किया ना गरीकता का निर्णे किया लेकिन एक कॉंग्रेस वाले और उसके साथ ही क्या कर रहे हैं भोहला मचा रहे हैं तुफान खड़ा कर रहे हैं और उनकी बात चलती नहीं है तो आग जनी फैला रहे हैं भावियों भनोई जो आग लगा रहे हैं तीवी पे उनके जो द्रश्य आ रहे हैं यह आग लगाने वाले कौन है वो उनके कपड़ों से ही पता चल जाता है और देश कॉंग्रेस के लोग उनके साथ ही हमारे विरोध करने वाले लोग अगर समझ सकते हो तो समझो आप यह जो कुछ कर रहे हो आप लोग जो हो रहा है उसको मुख समर्थन दे रहे हो आज जो यह आज दिनी फ्यानाने के प्रयास हो रहे हैं उसको आप आखे बंद करकर के मुँँ मोड लेते हो देश उन्हें देख रहा है और देश का विश्वात पक्का हो जा रहा है इन द्रशों को देख करके पक्का हो रहा है कि मोड ने देश की पार्लामेंट ने भारत की सरकार ने नागरिकता का कानून बना करके देश को भी बचा लिया है हमारा फैसला सही है यह आपके इंकार नामों से पता चलता है और इसलिए जो कोशी से की जा रही है मैं आसाम के नौर्सिस के भाईयो बेहनों का सर जुका करके अभिनन्दन करता हूँ कोड़ों ने हिंसा करने के इरादे वालों को अलग कर दिया शांतिपुन तरीके से अपनी बात बता रहे है देश का मान सम्मान बड़े ऐसा वहवार आसाम नौर्सिस कर रहा है अपना गीला सिक्वे भी बता रहा है यही तो लोग तंत्र है आप हैरान हो जाएंगे लंडन में भारत का दुतावास है देश का दुतावास है एक सो तीस करोड देश वाज़ों का प्रतिनी दित्व करता है जब राम जन्म भूमी का निर्णे हुआ पाकिस्तान वालों ने जाकर के लंडन में भारत के MBC के सामने प्रदर्शन किया धारा 370 का निर्णे हुआ पाकिस्तान के लोगों ने लंडन में हाई कमिशनर के सामने जाकर के प्रदर्शन किया हिंसक वार्दाते भी की आप हैरान हो जाएंगे जो काम लंडन में हमेशा पाकिस्तान करता रहता है पाकिस्तान के पैसों से कुछ भी काव लोग करते रहते हैं पाकिस्तान से आकर के जो लंदन में बसे हैं वो लो करते हैं पहली बार जो काम पाकितान हमेशा करता था ये कॉंग्रेस वालों ने किया बताओ इससे जादा शरम की बात क्या हो सकती क्या दुनिया के देशों में भारत की ही MBC के सामने कभी कोई भारत का व्यक्ति प्रदर्शन करता है क्या अगर गीला सिक्वा है तो जाता है अंदर कमरे में बैठता है चाई पीता है बात बताता है और MBC उस जो कागज होते हैं वो भारत सरकार को पहुँचा देती है दुनिया में हिंदुस्तान को बद्दाम करने का काम हो रहा है और तब जाकर करके लगता है कि भारत की संसद ने नागरिक्ता के कानून में जो सुधार किया है वो हजारों प्रतिशत सच्चा निर्णा है वो आपके कारणामों से अब सिद्ध होने लगा है साथियों देश का भला करने की देश के लोगों का भला करने की इन कॉंग्रेस और उसके साथियों से अब कोई उमिद नहीं बची है इस सिर्फ और सिरफ अपने परिवार के लिए ही सारवजनिक जीवन में आये है और इसलिए जो देश के हित में काम करता है समाज के हित में काम करता है उसे ये कभी स्विकार करने को तयार नहीं है भाईों भाई और भेनों कलपना कीजिए और मैं विशेश रुप से आज संधाल के लोगों के बीच में आया हूं मैं आग्र से कहना चाहता हूं कलपना कीजिए अगर बाबास तिल का मांजी सिर्फ अपना ही ही सोचते हैं तो क्या समाज के लिए इतना कुछ कर पाते हैं अगर सिद्धों कानों चांद भाराव फूलों जानों सिर्फ अपना ही बला करने के लिए सोचते हैं अपने परिवार का ही बला करने के लिए सोचते हैं तो क्या अंग्रेज हिंदुस्तान से जाते हैं क्या ये तमाम से नानी, ये तमाम सहीद परिवार अपने नीजी हित से उपरूर कर समाज हित में, राच के हित में खड़े हुए भाजपा ऐसे ही समस्कारों को धारन करती है, उनको सम्मान देती है साथ क्यों यही कारण है कि आदिवासी समाज से निकले, ऐसे सेनानियों की गाथाओं को अमर बनाने के लिए भाजपा की सरकार लगातार नए नए योजनाय बना रही है देशपर में आदिवासी सेनानियों से जुड़े समारक और संग्राले म्यूजियम बनाए जा रहे हैं बड़े संस्थान बनाए जा रहे हैं इतना ही नहीं हमारा प्रयास है कि जन जातिय भाषा, संस्कृति और परंपरा को सुरक्षित रखने के लिए उच्च सिक्षा को बढ़ावा दिया जाए साथ्यों संथाली भाषा और सहित्य देश के प्राचिंतम ज्यान के संसाधनों में से एक है ग्यान का ऐसा अद्वुत खजाना इस धर्ती में छुपा हुआ है आपकी जुबा पर वो प्रगण होता है और जिस पर रिशर्च करना बहुत जरूरी है मुझे खुशी हुई इस बार जो राजशभा का सत्र हुआ राजशभा के अंदर संथाली भाशा में भाशन हुआ और बागी लोगों को उसका भाशांतर ट्रांसलेशन उनको अलग से सुना दिया गया संथाल की भाशा को भारत की राजशभा में सम्मानित किया गया और इसके लिए मैं हमारे देश के उपराश्पती सिमान मेंका नाइडूजु को लाख लाख अभिनंदन देता हूँ इस प्रकार की उनकी सोच के लिए यही कारण है कि देश भर में अनेक नए ट्राइबाल रिसर्ज इंस्ट्यूटूटूर खोले जा रहे हैं इतना ही नहीं दिल्ली में आंतर राश्पतर का आदिस बाशी सहुस्तान जल्द बने इस पर भी काम किया जा रहा है बाई और बैनो संस्कृति और परंपरा के स्थान ज्यान और प्रेणा के साथ साथ परियतन के रोजगार के लिए भी एहम होते हैं यहां तो भगवान संकर से जुड़े अनेक मंदिर है मलूटी मंदिर जैसे एतिहाचिक ठान है ताकलोई भी यहीं पर है ऐसे में हाँ आध्यात्मों और आस्था से जुड़े टूरियम के लिए बहुत संभावना है और इसलिए भाजपा इस खेत्र में टूरियम के अवसरों को बढ़ाने पर भी काम कर रही है साथियों पहले सरकारी योजनाएं और कारकाम सरफ कागजों तक्सिमेट कर रह जाते थे और रुपिय मार लिए जाते थे क्योंकि सरकार और जनता के बीच एक बहुत बड़ी खाई थी और उनके इरादों में भर भर करके बेमानी भरी पड़ी थी ये खाई राजनिती की थी अपसरसाई की थी ब्रच्चाचार की थी असम्वेदन सिल्टा की थी आपका ये सेवक इस खाई को पाटने में निरंतर जुटा है और इसमें अभूत पुर्वत सफलता भी मिली है ये जन्भागीदारी का ही परणाव है जिसके कारण सिर्फ साट महने में ही देज भर में ग्यारा करोड से अधिक सवचाले बने यहां जार्खन में भी करीब 36 लाग सवचाले तयार हो गए आप याद किजिए पांच साल पहले लोग चर्चा करते थे कि जिस जार्खन की आधिसी जादा अबादी खूले में सोच करने पर मजबूर है जहां कि माताएं बेहने बेटिया गोड़ पीड़ा में है अंदरे में उनके साथ अन्होनी होने की आसंका बनी रहती है वहाँ सफलता कैसे मिलेगी लेकिन जार्खन के आधिवासी साथियों ने बेहनों ने इसको सरकारी अभियान नहीं रहने दिया इस अभियान को अपना मना कर आगे बढ़ाया परणाम आप देखी रहे हैं आज जार्खन के दूर सुदूर इलाकों में गने जंगलों के बीच बसे गरीब परिवारों को आधिवासी भाई बेहनों को उनको भी आज साउचाला ही मिला है सरकार ने सिरफ प्रोच्छान दिया बाकी काम तो जंता जनारणे ने कर दिया रानी मिस्त्री बेहनों ने कर दिया यही तो स्वराज है यही तो सुसासन का अधार है भाई यो वेनो यहां उज्वला योजना के तहत बहुत बड़ा काम हुआ है आज चारखन के 33 लाग परिवारों को गैस का मुप्त कनेक्शन मिला है इसमें भी आदिवाची और दलीद बेहनों को करीब 12 लाग गैस कनेक्शन मिले है जो पहले कोई सोज भी नहीं सकता था वो हमने करके दिखाया है भाजपा की सरकार के काम करने का तरीका यही है मैं आपको एक और उदान देता है साथियो 2014 से पहले सिर्फ दिल्ली और राची से इसासन चलाने की ववस्ता थी गाउं में अगर कुवा या नहार बनानी होती थी तो योजना कहीं और बनती थी गरीब का घर बनाना है तो उसका नक्सा उसमें क्या सामान लगना ये भी दिल्ली में तैफ होता था उसके आधार पर ही पंचायतों को पैसे दिये जाते थे हमने इस ववस्ता को बदलने का प्रयास किया अब प्रदान मत्री आवास जोजना के तहट जो मकान बनना है जो आवास तैयार हो रहे है वो घर का मालिक और घर की मालकीन जो तै करेगी वैसा बनेगा दिल्ली तै नहीं करता है यही कारण है कि अब गरीबों के गार अच्छे भी बन रहे हैं और तेजी से भी बन रहे हैं बीते चार साल में जारखन में भी दस लाग गरीबों के गर बने हैं और जिनको अभी गर मिला नहीं है उनको भी मैं कहता हूं आठ लाग गर अभी बन रहे हैं और 2022 तक एक भी मेरा गरीब आदिवासी गरीब कोई भी पक्के मकान के बिना नहीं रहेगा यह मैं आपको वादा कर रहाया बाईयों बैनों याद करिए 2014 से पहले यहां जो मुख्यमंत्री थे वो 30,000-35,000 मकानों का बनाने का घरों के निर्मान का बात करते थे और उसको ही बहुत बड़ी अपनी उपलिब्दी बताते थे अब कहां 30-35,000 और कहां 10,000,000 हमने इतने ही समय में 10,000,000 करके दे दिया अब हम इस संकल्प के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि देश के हर गरीब करिवार के पास अपना पक्का गर हो साथ ये इसके साथ ही हमने अब हर गर जल पहुँचाने के लिए भी बहुत बड़ा भ्यान छुरू किया है यहां जो पानी से सम्मदित, सिंचाई से सम्मदित समझते हैं हम उसे भली बाती समझते हैं और उसे सुल जाने का प्रयाद भी कर रहे हैं जल जीवन मिशन के तहट जो भी काम होगा उसमें ग्राम समितियों जल समितियों का बहुत बड़ा व्यापक रोल होने वाला है कहां और कैसे पानी जाना है गरों में कैसे पानी पहुचे खेत पे कैसे पानी पहुचे इसकी योजना से लेकर पानी के सुल रक्षान और सप्लाई तक इन समितियों के साथ मिल करके हम काम करने वाले यानि एक तरह से आपको ही तै करना है पानी का प्रमंदन कैसे करना है पैसे सरकार देगी प्लानिंग आप करेंगे साथ क्यों ये क्षेत्र तो मयुराक्षी अजय और मोतिहारा जैसी जीवन दाइनी जाराओं से सम्रुद्ध है लेकर आपके खेतों और गरों में पानी पहुचाने के लिए पहले कि सरकारों ने के गंबिता से काम नहीं किया है जेमेम और कॉंग्रेस का तो द्यानी इस बात पर रहा कि सिंचाई विभाग के बजेट में किस नेता किस पांटी का अधिक हिस्सा रहेगा सोचिए आजादी के अनेक दसकों बाद भी जारखन में जरब बारा से पंदरा प्रतिशत गावों और कस्बों तक पानी की पाइपलेन पहुची थी इस सिटी को बदलने का काम भाज़ पाने किया इसी का परणाब है कि बीते पांच साल में जारखन में पाइपलाइन की कनेक्टिविटी को दो गुना से दिख हो चुकी है मैं आपको फिर ये परोसा देता हूँ जल जीवन मिशन से आपके जीवन में सकार आत्मक परिवर्तन आएगा यहां की सिंचाई वबस्ता को हम उत्तम मनाएंगे साथ के ओजारखन के लोगों के लिए अपने आदिवासी भाईयो बहनों के जीवन को आसान मनाने के लिए बाज़पा के प्रयास हमारी नियर्त और हमारे सेवा भाव के जीते जाकते सबूत है यही सेवाभाव आपके जल आपके जंग्यल और आपके अधिकार को सुरक्षित करने की गारंटी देते हैं बाज़पा की सरकार आपको पूछे बगर आपकी अनुमती के बगर कोई भी कदम नहीं उटा सकती जनहीत जनभावना और आपकी इच्छा के साथ ही आपकी इच्छा ही यह हमारे लिए सर्वो परी है हमें ऐसी सरकार चलाते हैं जिसका कोई रिमोट कंट्रोल नहीं होता है हम ऐसी सरकार चलाते हैं जिसका एक हाई कमांड होता है और वो हाई कमांड ये मेरी जनता जनारदन होती है मेरे देशवासी होते हैं मेरे संथाल के मेरे आदिवासी भाई बेन यही हमारे हाई कमांड होते हैं बाहियों और बैनों संबेदन सिल्ता जन समस्याओं के प्रतिश सजगता और उनके निराकन के लिए इमानदार प्यासी भाजपा की सरकार की पैचान रहे वन्ना कॉंग्रेस और जेमेम की सरकारों ने क्या किया था ये भी आपको याद रखना जरूरी है जेमेम लंबे समय से कॉंग्रेस की सहयोगी रही है दिल्ली में भी बिहार में भी और पिर जारुखन में भी वो सरकार का हिस्सा रही है इतने वर्षों में उन्होंने जारुखनी पैचान के साथ पिछडा सब्द जोड दिया उन्होंने आप पर खर्च होने वाले पैसों को लूटा और आपके पाई पाई के लिए मजबूर महताज होना पड़ा बाई और बैनो दुमका सही जारुखन के बिल्च जिले ऐसे हैं जहां कॉंग्रेस और उसके साथ ही बरसों से शासन के बावजूद बुनियादी सुविधाय तक नहीं पहुचा पाई यह भाजपा की सरकार है जिसने जारुखन के इन 20 जिलों को पिछडे के बजाए आकांची गोशित किया आकांची यानि जो विकास चाहता है आकांची आनि जिसका विकास करने का संकल्प हमने लिया है आपको जानकर हर्च होगा कि देश के सो से अधिक ऐसे जिलों में सबसे बहतर प्रदर्शन करने वाले जो टॉप तीन जिले हैं वो तीन जिले जारुखन के हैं भाई यो बैनो जारुखन यह फर्क होता है सोच में और संकल्प में जो जेमेम और कॉंग्रेस के पास कता ही नहीं है भाई और बैनो जेमेम कॉंग्रेस और वामपंद्यों के लिए आपका विकास आधिवाजिक शेत्रों का विकास कभी प्रात्विक्ता नहीं रहा है यही कारण है कि आज आधी के अनेक दसकों तक सडक से अगर मंचीत रहे हैं तो वो आधिवासी खेत्र रहे हैं बिजली की सुविदा से अगर मंचीत रहे हैं तो आधिवासी खेत्र के लोग रहे हैं सिच्चाई की सुविदा से वंचित रहें तो आदिवासी इलाके किसान रहे हैं। स्वास्त सुविदाओं के अभाव में जीने के लिए अगर कोई मजबूर रहा है तो आदिवासी खेत्र के परिवार रहे हैं। पढ़ाई लिखाई से वंचीत रहें तो आदी वाजी छेत्रों के बच्चे रहें हैं भाई और बैनों 21 वी सदी के भारत के लिए 19 परस के जारखन के लिए इस स्थित्या हमें स्विकार नहीं है यही कारण है कि हर गाउं तक बिजली पहुंचाने का काम भाजपा ने किया है अब हर गाउं को सड़क से जोडने का काम भी बाजपा कर रही है इस खेत्र को रेल्वे से जोडने का और दुम का हवाई अड़े को सुधारने का काम भी बाजपा सरकार कर रही है जारखन के हर किसान परिवार को हर वर्ष हजारों रुपिये की सीजी मदद बैंग खाते में जमा करने का काम भी भाजपाई कर रही है मुझे बताया गया है कि इस खेत्र के हजारों किसानों को इसका बहुत लाब हुआ है खेती में उन्हें मदद मिली है सात्यों जारखन के आदिवासी बच्चों को पढ़ाई लिखाई के लिए जादा दूर तक जाना न पड़े इसके लिए हर ब्लॉक में एक लव्य मॉडल स्कूल बनाने का संकल भी भाजपा की ही सरकार ने किया है जारखन में IIT एम जैसे उच्च शिक्षा के इंजिनेरिंग और डॉक्टरी की पढ़ाई के संस्थान खुले ये काम भी भाजपाने किया है जबकि आद रखिएगा कॉंग्रेस और जैमेम की सरकारों ने तो यहाँ एम्स के लिए भी रोडे अटकाडे का काम किया था सात्यों जिस जारखन को जैमेम और कॉंग्रेस ने पिछेरे परन का प्रतीक बनाया उसी जारखन को हम बदलते भारत की नई पहचान से जोडने का प्रयास कर रहे हैं बिते पांच वर्सों में देश की सबसे बड़ी और करोडों लोगों को जीवन बदलने वाली योजनाओं की सुरुवात इसी जारखन की दर्ती से हुई है आपको याद होगा कि देश पे स्वरोजगार की क्रांति लाने वाली मुद्रा योजनाओं की सुरुवात यही दुमका से की गई थी आज करीब 10 लाग करूर रुपिय के लगबाग 20 करूर रण बैंकों से छोटे उद्यमियों को मिल चुके हैं जारखन के लाखों युवाओं को बैंनों को इससे रोजगार मिला है बैंकों से बिना गारंटी का रण मिला है स्वरोजगार को बढ़ावा मिला है इस पे 55-35 से अधिक बलीत आदिवाति और पुछडे उद्यमियों है देश के करोणों किसान परिवारों और छोटे दुकानदारों के लिए पैंशन की एतियासी योजना भी इहईशे शुरुवात की गई उसका गवरव भी जारखन को मिलता है प्रदान मंत्री ग्राम चड़क योजना के तहट अनेख दूर सुदुर के गाउं तक सड़के पहुंच रही है पीम किसान सम्मान निदी का विलाब सैकड़ों किसानों को पहुंचा है भाई और बेनों जीएमेंग और कॉंग्रेस के सासन बें विकास को लेकर जो लापवारी बरती गई उसने यहां के जन जातिय समुदाय का बहुत नुक्षान किया है बाजपा जारखन को यहां के आदिवासी समुदाय को इसी से बहार निकालने का प्रयास कर रही है बाजपा के हिंसा के रास्ते पर लिखने हुआओं को सही रास्ते पर लाने के लिए प्रतिबत है मुझे खुशी है कि बाजपा के विकास कारियों के बाद बहुत से हुआ हिंसा का रास्ता छोड़ करके मुख्य धारा में लोट रहे है अपने परिवारों के बिज़ वापस आ रहे साथ यो चार खंड के विकास का यह रात्ता भी तभी मजबूत हो सकता है जब आप एक बार फिर भाज़पा की डबल इंजिन की सरकार को मजबूत करेंगे जार खंड में गरीब, आदिवाची, दलीद, पिछडे, बंचीद, शोसीद, किसान, सर्मीक, माताए, युवाए के हित में चलने वाली योजनाय तभी ठीक से आगे बढ़ पाएंगी जब दिल्ली और राची में एकी सोच और समझ वाली सरकार हो जार खंड का तेज विकात तभी समझ हो पाएगा जब बादों वाली नहीं, इरादों वाली भाजपाद सरकार हो आपका हर वोट सिर्फ यहां विदाग नहीं बनाएगा सिर्फ मुखमंत्रिताय नहीं करेगा बलकि मेरे लिए भी जार खंड में आसानी से काम करने का रास्ता बनाएगा मुझे सेवा करने का मोका मिलेगा मुझे भी स्वास है कि आप एक बार फिर कमल के फूल को पूरी सक्दी के साथ खिलाएंगे कमल के फूल का बटन दबाएंगे भारतिय जंता पाटी को विज़े ही बढ़ जाएंगे और हम सबका एक ही मंत्र रहा बादा रहा जार खंड पुकारा भाजपा दो बारा मेरे साथ बोलिए भारत माता की झाल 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 करते हैं इस तो अगलानो कर गालक़ आएंग एको- Koran हम वासे के लिए नंगे Tam जित्साजिरा के अभ्याश्य आल गश्यार करते हैं कि याम ढ़के आपन आपन के लिए उनकाशीला के अजिए